नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel science creatures पे। मैं आदित्य सालोलिया एक बार फिर हमारी gs की सीरीज चल रही थी, जहां पर आपके लिए अब दो एग्जाम आपकी, एक तो cpo का है और एक steno का है। दोनों में 50 नंबर का gk से या gs से पोर्शन आता है, जहां पे 12 से लेकर 15 क्वेश्चन तक science के मैटर करता है। अगर आपका कोई पोर्शन कमजोर है तो आप यहाँ से आप उस नंबर को अचीव कर सकते हैं और 15 नंबर आपके लिए बहुत आसान नंबर है। और आप आसानी से, अगर आप वीडियो को रोज 10 मिनट का वीडियो होता है, आप इसको अगर देखेंगे भी आराम से तो आपका सेशन ये क्लियर होता जाएगा। और आप देखेंगे जब आप एग्जाम में जाएंगे तो आप एग्जाम को धड़ल्ले से उड़ाते हुए चले जाएंगे। ठीक है, आइए सेशन को चालू करते हैं इसी के साथ। और सबसे पहले आपको चैनल को शेयर करना है अधिक से अधिक और इसको subscribe करना है। ठीक है, यहाँ तक की बातें क्लियर। और पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। आई होप आप सब सही होंगे। तो आइए सेशन को चालू करते हैं और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, रक्तचाप को निम्न द्वारा मापा जाता है। अब देखो, रक्तचाप मतलब होता है blood pressure को किसके द्वारा मापा जाता है, बताइए। बैरोमी-, बैरोमीटर के द्वारा नहीं, बैरोमीटर के द्वारा दाब को मापा जाता है। हाइड्रोमीटर द्वारा यदि कोई तरल में हाइड्रो मतलब जल, जलवाष्प की मात्रा उसको मापा जाता है। थर्मामीटर से क्या मापा जाता है, ताप मापा जाता है। तो आपने यहाँ से क्या देखा, तो आपने यहाँ से तीन चीजें और एक्स्ट्रा सीखी अपने क्वेश्चन के साथ। तो इसका आंसर हो जाएगा स्फिग्नोमीटर। स्फिग्नोमीटर की सहायता से किसको मापा जाता है, रक्तचाप को मापा जाता है, blood pressure को मापा जाता है। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान मुक्त हुई oxigen कहाँ से आती है? प्रकाश संश्लेषण के दौरान यह क्या लिख रखा है इसने, मुक्त हुई oxigen, जो पेड़ से जो oxigen निकल रहा है जिसको अपन ग्रहण करते हैं, वह oxigen उस पेड़ में आई कहाँ से, किसके माध्यम से आई, तो बताइए। कार्बन डाइऑक्साइड के माध्यम से आई, नहीं, गलत है। क्लोरोफिल के वितरण, विघटन नहीं, वातावरण नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा जल। जल के माध्यम से वो पेड़, पेड़ में जाते हैं और पेड़ उसको oxigen को अपन को वितरित कर देता है। यहाँ तक की बात क्लियर, जल्दी बताइए, यहाँ तक की बात क्लियर। तो पेड़ ग्रहण क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड, और वितरण क्या करता है, oxigen. ठीक है, अगला क्वेश्चन। हम्म, हमारे शरीर में glucose होता है, वह किस रूप में संग्रहित होता है, बताइए। इंसुलिन, विटामिन, glycogen या वसा, जल्दी बताइए। इसका आंसर हो जाएगा glycogen. यह हमारे कोशिका का इकाई घटक होता है glycogen, जो हमारे शरीर में ऊर्जा को क्या कर रखता है, स्टोर रखता है। आपने देखा होगा कभी आपके जब फास्ट रह-, रहता है तो हमारे शरीर में हम खाते नहीं हैं सुबह से, तो वो ऊर्जा कहाँ से आ रही है?
वह ऊर्जा वो होती है जो एक्स्ट्रा glucose हो जाता है, जो शरीर में काम नहीं आता है, उसको glycogen क्या कर लेता है, संग्रहित कर लेता है। और जिस दिन आप फास्ट करते हैं या जिस दिन आप भूखे रहते हैं उस दिन वह आपको प्रोवाइड करवाता है चीजें कि आप जिससे अपने शरीर को चला सके या आपको ऊर्जावान रख सके। ठीक है, तो इसका आंसर आपको पता है क्या है, इसका आंसर हो जाएगा glycogen, glycogen के रूप में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस रोग के निदान के लिए Elisa test किया जाता है? यह आपको पहले भी बताया था, AIDS के लिए किया जाता है। लोग कंफ्यूज रहते हैं Elisa test किसके लिए किया जाता है, AIDS के लिए किया जाता है, सब कंफ्यूज रहते हैं। टीबी जिसमें ज्यादा करके आते हैं, लेकिन यह टीबी के लिए नहीं, किसके लिए किया जाता है, AIDS के लिए। AIDS की फुल फॉर्म आपको बतानी, मैं आपको बताता हूँ, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। इसको आप ध्यान रखें, इसकी फुल फॉर्म बहुत बार पूछी गई है एग्जाम में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और Elisa test तो अधिकतर पूछा ही जाता है हर शिफ्ट में, क्या दो तीन शिफ्ट के बाद ये क्वेश्चन रिपीट भी हो सकता है कि Elisa test निम्न में से किसके लिए किया जाता है। SSC टू लाइनर क्वेश्चन करता है और वो ऐसे पूछता है, देखो पहले तो वो आपको रोग के बारे में बता देगा, AIDS एक रोग है, नहीं सॉरी AIDS के बारे में पहले आपको वो जानकारी देगा, इसमें AIDS का बिना नाम लिए हुए एक लाइन लिखेगा, फिर दूसरे लाइन में एक ये क्वेश्चन डालेगा Elisa test किसके लिए किया जाता है, क्योंकि SSC टू लाइनर हो चुका है, वह आपसे बारीक से बारीक जानकारी निकलवाना चाहता है इसलिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका उपयोग एल्यूमिनियम के उत्पादन में किया जाता है? आप बताइए। एल्यूमिनियम का अयस्क कौन सा होता है? बॉक्साइट होता है। कौन सा होता है? बॉक्साइट होता है। इस बात को भी आप ध्यान रखें, सारे अयस्कों के ऊपर एक वीडियो बन जाएगी कल, आप वहां से इसको और अच्छी तरह डिटेल में समझें, लेकिन आप यहाँ से याद रखें बॉक्साइट। रोज आपके लिए हम ऐसे क्वेश्चन डालेंगे जिससे आपको अच्छी तरह चीजें समझ में आएगी। आइए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे stranger gas के नाम से जाना जाता है? बताइए जल्दी। जेनॉन। और जो जेनॉन का क्या होता है? 54 जीनॉन, 54 जीनॉन। जीनॉन को क्या बोला जाता है? स्ट्रॉन्ग गैस बोला जाता है, दैट इज केमिकल गैस। कौन सी गैस है? रासायनिक गैस है। नाइट्रस ऑक्साइड, इसमें ऑप्शन एक डी भी है। नाइट्रस ऑक्साइड को क्या कहा जाता है? एन टू ओ को, इसको बोला जाता है laughing gas, हास्य गैस। ठीक है, दोनों क्वेश्चन यहाँ से याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेनॉन को क्या कहा जाता है? stranger gas. और नाइट्रस ऑक्साइड को क्या जाता, कहा जाता है? हास्य गैस या laughing gas. ठीक है, आइए निम्नलिखित में से किसमें कार्बन शामिल नहीं होता है? जल्दी बताइए। हीरा, ग्रेफाइट, कोयला। तो ऊपर के जो तीनों है ना, उनमें क्या है? वो कार्बन विद्यमान है, क्योंकि हीरा कार्बन, हीरा और ग्रेफाइट क्या है? कार्बन के अपर रूप है। और कोयले में क्या पाया जाता है? कार्बन पाया जाता है। तो तीनों में इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं। यहाँ तक की बात क्लियर। हीरा और कार्बन के, हीरा और ग्रेफाइट के ऊपर बहुत क्वेश्चन बनते हैं, इसकी भी अलग से आपको एक पीडीएफ दी जाएगी जो पर्टिकुलर आपके लिए 10 से लेकर सॉरी 20 से लेकर 25 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, सेशन को चलाते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा न्यूनतम वायु प्रदूषण का कारण बनता है? जल्दी बताइए। केरोसिन तेल आपने कभी जलाया है? किसी चीज को डाल के जलाते हैं तो आप क्या देखते हैं, बहुत उस पर एक अत्यधिक धुआं निकलता है। पहले तो वह नीले कलर के धुआं निकालता है, फिर वह एक ब्लैक कलर का कार्बन से निकालता है, तो वह वो तो अच्छा हो नहीं सकता, वायु प्रदूषण का कारण है वो तो, क्योंकि वो आप उसको आंखों से देख सकते हो जो आपके सामने हो रहा है। कोयला, कोयला जलता है जब, ये मोनोऑक्साइड निकालता है, ये भी नहीं, डीजल, डीजल भी नहीं, तो इसमें सबसे बेस्ट क्या है? hydrogen. भारत सरकार आज सबसे ज्यादा जोर किस पे दे रहा है? hydrogen पे दे रहा है। कुछ टारगेट सेट किए गए हैं दो हजार सैंतालीस तक हमारे देश को पूरा hydrogen से, मतलब गाड़ियां हर चीज hydrogen से हम चला सकें, इसके लिए इसलिए बहुत योजनाएं चल रही है, तो आप ध्यान रखें किसके लिए hydrogen इसका आंसर हो जाता है। ठीक है, आइए। विमान, विमानों के टायरों में हवा भरने के लिए प्रयोग की जाने वाली गैस है। विमानों के टायरों में हवा भरने के लिए जल्दी बताइए, इसका आंसर हो जाता है नाइट्रोजन। क्यों? क्योंकि जब विमान नीचे जब ट्रैक पे आता है, रनवे पे आता है और उतरता है तो वह घिसता है, किससे? जमीन से घर्षण करता हुआ जाता है, तो वहां पे क्या होता है, चिंगारी उत्पन्न होती है। अगर आप उसमें कोई दूसरी गैस भर दोगे तो वहां क्या है, आग पकड़ने की संभावना रहती है। लेकिन नाइट्रोजन के बारे में बताया जाता है, नाइट्रोजन के बारे में यह कंसेप्ट है, यह आग से इसका कोई लेना देना नहीं है, आग से इसका कोई लेना देना नहीं है, इसलिए उसमें क्या भरा जाता है, नाइट्रोजन को भरा जाता है। अगर चिंगारी उत्पन्न भी हो रही है टायर और जमीन के घर्षण से, तो वहां भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर। आगे आते हैं, पाचन की प्रक्रिया में सबसे किससे सहायता मिलती है? एंजाइम, हार्मोन, खनिज या विटामिन? जल्दी बताइए, बहुत सरल सवाल है। इसका आंसर हो जाता है एंजाइम, क्योंकि पाचन की प्रक्रिया क्या है, एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, एक जटिल प्रोसेस है। वहां पे एंजाइम होते हैं जो क्या करते हैं, भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में अपन चबा लेते हैं, उसके बाद भी अंदर जाता है तो भोजन उसको क्या है, छोटे-छोटे भागों में विभाजित करते हैं और अनेक अंगों तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, जिसके द्वारा वह पूरा यूटिलाइज हो सके और हम उसका पूरा उपयोग कर सके जो अपन ने भोजन कराया। तो सबसे ज्यादा सहायता कौन करता है, एंजाइम करता है। डाइजेशन बहुत बड़ा प्रोसेस है, आसान बिल्कुल नहीं है। तो अब इसके मानना ये बहुत एक जटिल प्रोसेस हो जाता है डाइजेशन। तो डाइजेशन के बारे में भी आपकी क्लास डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा डाइजेशन का। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बदलने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? दोनों इंपॉर्टेंट देख लेना, या पहले क्या लिख रखा है, प्रत्यावर्ती या दिष्ट। ऐसा भी आ सकता है दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित किसके द्वारा किया जाता है। ठीक है, आइए इसका आंसर देखते हैं। प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है? एक सेकेंड, हम्म, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में बत, अब मैं बताता हूं इसको क्या जाता है, रेक्टिफायर के द्वारा। अब यही सवाल अगर उल्टा पूछ ले, दिष्ट धारा को प्रत्यावर्ती धारा में किसके द्वारा परिवर्तित किया जाता है, तो वहां उसका आंसर हो जाएगा इन्वर्टर। ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं एसी को डीसी में कौन बदलता है, रेक्टिफायर बदलता है, और डीसी को एसी में कौन बदलता है, इन्वर्टर बदलता है। इन्वर्टर आपको पता है ना, अपन से बिजली लेता है उसको स्टोर कर लेता है, जब हमारी लाइट चल जाती है तो वो उसमें क्या करता है, वह क्या करता है, वह डीसी जो आ रही है उसको क्या करता है, एसी में परिवर्तित कर लेता है। और रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में परिवर्तित करता है। ठीक है, यहाँ तक की बात क्लियर। आगे बढ़ते हैं।
अनुवांशिक रोग है डाउन सिंड्रोम, इसका आपको बहुत बार शॉर्ट बना के ट्रिक बना के बताया है, ठीक है। यहाँ तक की बात क्लियर। डाउन सिंड्रोम क्या है? एक अनुवांशिक रोग है। मानव मस्तिष्क के कितने भाग होते हैं? मानव मस्तिष्क के कितने भाग होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को आप ध्यान रखें। मानव मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं। सबके दिमाग में क्या रहता है? दो भाग रहते हैं कि दो, एक अग्र पश्च, एक अग्र मस्तिष्क, एक पश्च मस्तिष्क। लेकिन कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं और तीनों के नाम क्या है? अग्र, मध्य और पश्च। अग्र, मध्य और पश्च। अग्र, मध्य और पश्च, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें, तीन भाग होते हैं मानव मस्तिष्क के, इस बात को आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डेटॉल में मौजूद एंटीसेप्टिक यौगिक कौन सा है? SSC CGL का पूछा गया सवाल है, डेटॉल में मौजूद एंटीसेप्टिक यौगिक कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा एनरोलोक्लिसिनॉल, ठीक है। यहाँ तक की बात क्लियर हो चुकी है, यहाँ तक की बात क्लियर। डेटॉल का आप ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं कह रहा हूँ ना, ये क्वेश्चन आपको अगर मिल जाएगा, विश्वास रखिए। आज का सेशन आपको कैसा लगा? कल मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। जब तक आप हमारे पुराने वीडियो देखते रहिए और हमारे साथ जुड़ें, सीरीज को आगे बढ़ाएं, अधिक से अधिक शेयर करें, अधिक से अधिक लोगों को पहुंचाएं। ऐसे ही आपके लिए रोज सीरीज आएगी। एग्जाम अभी ढाई महीने का समय है, दो ढाई महीने का समय है, पूरा तैयार कर देंगे और आपको एक भी पॉइंट नहीं छोड़ने देंगे। आज का सेशन कैसा लगा हमें बताएं और ऐसे चैनल को प्यार देते रहें, चैनल को सब्सक्राइब करवाएं, शेयर करें।